Hello friends, welcome to Joshi knitting channel. कैसे हो आप लोग? I really hope कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, ये देखिए वन कलर का जो हमारा कार्ड होता है उसे हम कैसे लगाते हैं और किस तरह से हमारा पैटर्न बनकर आता है। तो ये देखिए मैं आप लोगों को कैप बनाकर दिखा रही हूँ कि आपने किस तरह से इस डिज़ाइन को अप्लाई करना है और बनने के बाद आप इसे किन किन प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने कैप बनाई हुई है, आप इस तरह से इसे डबल बॉर्डर करके भी यूज़ कर सकते हैं कैप को, और सिंगल बॉर्डर में भी आपको दिखाती हूँ। इस तरह से देखिए ये मैंने बॉर्डर सिंगल करके पैटर्न अप्लाई किया हुआ है और फुल कैप में ये पैटर्न डाला हुआ है और एक कैप में मैंने हाफ में पैटर्न डाला हुआ है। तो आप देख सकते हैं, आप किस किसी तरह से भी इसे अप्लाई करोगे तो ये बहुत ही सुंदर बन के आता है। ये देखिए आप इस तरह से इसे डबल करके भी बेबी को पहना सकते हो और ख़ुद भी इस तरह की कैप आप बनाकर पहन सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए विथ बेल, ताकि मैं जो भी वीडियो लेकर आऊँ आप लोगों के पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच जाए। तो इस तरह से आपको जितने फंदे लगाने हैं आप उतने आगे कर लीजिए। मैंने हंड्रेड फंदे लिए हैं और एक के गैप में आपको फंदे लेने हैं। एक एक फंदा आपको आगे रखना है और एक एक फंदा आपको पीछे रखना है। तो इस तरह से ये देखिए एक एक फंदे हमने डिवाइड कर लिए हैं और अपनी वूल आपने ले लेनी है और एक सिलाई आपको टेन नंबर पर चला लेनी है। ये देखिए एट या नाइन नंबर पर या फिर टेन नंबर पर आप लगा लीजिए, जिस हिसाब की आपकी वूल हो। अगर आपकी वूल ज़्यादा मोटी है तो आप टेन नंबर पर चला लीजिए, अगर आपकी वूल बारीक है तो आप आठ नौ नंबर पर उसे चला लीजिए। और फिर हम अपना इस तरह से अपनी कंघी को हम लगा लेंगे और वेट आप अपने सेट कर लीजिए। वेट लगाने के बाद आपने ये देखिए इस तरह से हम अपने सारे वेट लगा लेंगे। और कैरिज को आपने बॉर्डर कितने नंबर पर बनाना है वो देख लीजिए। मैं सिक्स या सेवन नंबर पर बनाऊंगी, तो दोनों के सेंटर में मैंने इसे अप्लाई किया हुआ है। तो इस तरह से हम बॉर्डर बना लेंगे। जितनी सिलाइयाँ आपको चाहिए, आपको जितने रो लगाने हो आप उतने रो लगा लीजिए। मैं मैंने इसमें बॉर्डर काफ़ी चौड़ा बनाया हुआ है तो मैं थर्टी रो लगा लेती हूँ और उसके बाद हम अपना बॉर्डर जो है उसे डबल कर लेंगे।
तो ये मैंने अपनी सिलाइयाँ लगा ली हैं। आप इसे चौड़ा बॉर्डर भी बना सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। काफ़ी अच्छा लगता है कैप में अगर हम बॉर्डर की चौड़ाई ज़्यादा रखें। तो अब हमने रॉड बीच में लगा लेना है और अपना बॉर्डर हमने डबल कर लेना है। इस तरह से इजीली आप एक एक फंदा लगा लें हैं हुक में, अदरवाइज़ हमारे फंदे छूट जाते हैं। तो आप इसी तरह से लगा लीजिए, मैं भी सारे लगा के फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने सारे फंदे लगा लिए हैं और अब हम इस तरह डिवाइडर से इन्हें सारे फंदों को आगे कर लेंगे। और ध्यान से अगर आपका कोई फंदा छूट गया हो तो आप उसे भी उठा लीजिए ट्रांसफ़र टूल की हेल्प से। तो आप अब हम अपना जो डायल नंबर है उसे हम नौ नंबर पर सेट कर देंगे। और अब आपको दो सिलाइयाँ लगा लेनी है और जो आपके फंदे बाई मिस्टेक अगर कुछ फंदे छूट जाते हैं तो आप उन्हें भी इस तरह से हुक में ले लीजिए। और अब हम अपना कार्ड लगाएंगे। कार्ड हमने किस तरह से लगाना है वो देखिए, एरो हमारा जो है वो डाउन की साइड को होना चाहिए, राइट हैंड की तरफ को। और आपने बराबर में जो हमारी ये ज़ीरो वाली लाइनिंग है इसे आपने एक बराबर में रखना है। इस तरह से देखिए जो हमारा ये एरो है एक नंबर पर आपने लाना है और जो हमारे होल बने हुए हैं उन्हें आपने बराबर की लाइन में लेकर आना है। और अब हमारा जो राइट साइड पे ये बटन है इसे हम टू नंबर पर सेट कर लेंगे इस तरह से और एक चक्कर लगा लेंगे। और फिर हम एक चक्कर लगाने के बाद लेफ़्ट साइड से इन दो बटन को प्रेस कर देंगे और कैरिज को अब हमने सीधे चलाते हुए जाना है। अब हमने कुछ भी नहीं करना है, बस हम अपने अपना प्रेस हम चलाते रहेंगे और इजीली हमारा ये डिज़ाइन बन जाता है। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये डिज़ाइन हमारा बन रहा है। और अब हम बस दोनों साइड से बस आपको ध्यान रखना है कि आपका फंदा कोई छूटे ना, बाकी आपको प्रेस लगातार चलाते हुए जाना है। और आप इस डिज़ाइन को राइट साइड से और लेफ़्ट साइड से दोनों साइड से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बैक साइड से डिज़ाइन अच्छा लगता है तो आप इसे बैक साइड से यूज़ कर लीजिए। अगर आपको ये राइट साइड से अच्छा लगता है तो आप राइट साइड से भी इसे बबल वाली डिज़ाइन की तरफ यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना ईजीली ये बन जाता है और कितना फटाफट हमारा ये डिज़ाइन तैयार हो जाता है। बस इस डिज़ाइन में आपको थोड़ा सा फंदे कम रखने होते हैं नॉर्मल प्रोजेक्ट के हिसाब से, क्योंकि ये काफ़ी उठा उठा सा डिज़ाइन आता है हमारा बबल टाइप से, तो उस हिसाब से आपने फंदे एडजस्ट कर लेने हैं। तो ये देखिए अब हमने कार्ड कैसे बंद करना है, यहाँ पर हम इसे एक नंबर पर रख देंगे और ये बटन हम सीधे कर देंगे और कुछ सिलाइयाँ हम प्लेन चला लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए ये हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.